england के तेज गेंदबाज mark Wood ने चौथे टी ट्वेंटी मैच में pakistan के विकेट कीपर बल्लेबाज azam khan को आउट करने के लिए एक बेहतरीन बाउंसर दी और वीडियो जल्द ही viral हो गया। pakistan की पारी के ग्यारहवें ओवर में wood की एक सौ बयालीस किलोमीटर प्रति घंटे की बाउंसर ने azam khan को हैरान कर दिया। जैसे ही wood ने तेज बाउंसर फेंकी जो कि बैक ऑफ लेंथ से तेजी से उठी और बल्लेबाज की ओर तेजी से बढ़ी, शून्य पर खेल रहे आजम कुछ नहीं कर सके और सीधे उनके चेहरे पर आ रही गेंद से बचने की कोशिश करते समय आजम ने खुद को पूरी तरह से फंसा हुआ पाया और गेंद उनके दस्ताने को छू गई और फिर कंधे से टकराकर सीधे england के कीपर जोस बटलर के पास चली गई। azam khan अच्छा प्रदर्शन नहीं कर रहे हैं और england के खिलाफ उनके आउट होने के बाद पाकिस्तानी पूर्व खिलाड़ियों ने बाबर आजम की आलोचना की और कहा कि वह azam khan के साथ नेपोटिज्म कर रहे हैं और बिना प्रदर्शन के उन्हें प्लेइंग इलेवन में मौका दिया जा रहा है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो कृपया लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें।